नमस्कार साथियों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। CTET Exam 2024 को लेकर आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूं। लगातार सोशल मीडिया पर कहा जा रहा है कि सीटेट की जो आपकी परीक्षा जुलाई में होने वाली है, 7 जुलाई को, उसे पोस्टपोन कर दिया गया है। तो कितनी सच्चाई इस बात में, ये पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। साथ ही कहा जा रहा है कि आयोग द्वारा तीन बड़े नए नियम लागू किए गए हैं, तो ये तीन बड़े नियम क्या है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। अगर आप सीटेट का एग्जाम दे रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो जरूर से कर लीजिए, क्योंकि सीटेट के रिगार्डिंग कोई भी इन्फॉर्मेशन अपडेट रहती है वो आपको हमारे चैनल के माध्यम से सबसे पहले प्रोवाइड कर दी जाती है। तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो और चैनल से जुड़ जाओ। अब यहाँ पर आपको दोस्तों ctet july exam 2024 postpone को लेकर जो सोशल मीडिया पर कहा जा रहा है, तो इसके लिए यहाँ पर मैं गूगल पर आया हूँ। गूगल पर आने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है एनटीआर रिजल्ट। जैसे मैं ये वेबसाइट सर्च करता हूँ तो यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलता है। ये वेबसाइट यहाँ पर आपको टॉप पर मिल जाती है। इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से भी आप आ सकते हो। तो सिंपल यहाँ पर आपको इस वेबसाइट पर इंटर हो जाना है। इस पर इंटर होने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा, जिसमें यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करते हुए आना है। अब यहाँ पर आपको तीन सेक्शन देखने को मिलते हैं, रिजल्ट, एडमिट कार्ड और latest news का सेक्शन देखने को मिलता है। अब यहाँ पर जो लगातार सोशल मीडिया पर कहा जा रहा है कि जो सीटेट का आपका जुलाई में एग्जाम है उसे पोस्टपोन कर दिया गया है आयोग द्वारा, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर latest news के सेक्शन में ऐसा मुझे कोई भी देखने को नहीं मिल रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैं latest news के सेक्शन में आया हूँ और यहाँ पर सीटेट जो जुलाई एग्जाम है उसके लिए रिगार्डिंग कोई भी यहाँ पर अपडेट नहीं है। यहाँ पर मैं चेक करता हूँ और जो सोशल मीडिया पर कहा जा रहा था वो लगातार ये बिल्कुल ही फेक है, क्योंकि एग्जाम को पोस्टपोन नहीं किया जाएगा। जो आपका एग्जाम तय समय है 7 जुलाई, उसी को यहाँ पर आपका एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। अब यहाँ पर जो सोशल मीडिया पर जो आयोग द्वारा यहाँ पर तीन बड़े नियम है उसको लेकर भी आपको बता दूं, तो उससे पहले आपको क्या करना क्या है, जैसे यहाँ पर आप इस वेबसाइट पर आते हो तो यहाँ पर आपको दो आइकन देखने को मिलते हैं, join Telegram channel, join WhatsApp channel. Simply आपको दोनों को ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि अगर आप सीटेट का एग्जाम दे रहे हो तो आपको इन चैनल को ज्वाइन करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पर आपको पल पल की अपडेट मिल जाएगी सीटेट के रिगार्डिंग। अगर कोई भी अपडेट इन्फॉर्मेशन देती है पोस्टपोन को लेकर या फिर यहाँ पर डेट एक्सटेंड को लेकर कोई भी अपडेट रहती है तो वो यहाँ पर आपको टेलीग्राम पर और व्हाट्सअप पर देखने को मिल जाएगी, तो आपको जाकर ज्वाइन कर लेना है। अब यहाँ पर मैं बात करूँ तीन बड़े नए नियम, तो यहाँ पर जो आपका एग्जाम है वो ऑफलाइन मोड पर कंडक्ट कराया जाएगा और इसी को लेकर यहाँ पर जो सभी छात्रों की मांग है कि एग्जाम को यहाँ पर ऑनलाइन मोड पर कंडक्ट कराया जाए, जिससे क्या होती है कि लीक, जो पेपर लीक का समस्या है वो कम रहती है। और इस बार जो आपके सेंटर है, एग्जाम सेंटर, उसे दूर दूर यहाँ पर एग्जाम सेंटर की संख्या भी यहाँ पर बढ़ाई जाने को लेकर बात कही जा रही है। तो यहाँ पर कुछ इस तरह के नियम लागू किए गए हैं। यहाँ पर और भी यहाँ पर जो अपडेट आती है वो हमारे चैनल के माध्यम से आपको दे दी जाएगी, तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। सीटेट के रिगार्डिंग आने की आने वाली आगे की अपडेट के लिए मिलते किसी न्यू वीडियो अपडेट के साथ। तब तक ले जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।